Hello everyone, Nelson Mandela a long walk to freedom chapter लिया गया है उन्हीं की ऑटोबायोग्राफी मतलब Nelson Mandela जी से। अब वो कौन थे? वो पहले ब्लैक प्रेसिडेंट थे साउथ अफ्रीका के। उन्होंने चैप्टर को स्टार्ट किया एक इनॉग्रल सेरेमनी के बारे में बताते हुए जो 10 मई 1994 में हुई थी और जहां पर बहुत ही ज़्यादा इंटरनेशनल लीडर्स आए थे। क्यों आए थे? जो फेयरली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसकी विक्ट्री को मनाने के लिए। It involve, उनमें क्या क्या इन्वॉल्व था? स्पीचेस थी जो प्रेसिडेंट ने दी थी और दो डिप्टी प्रेसिडेंट ने भी दी थी। साथ ही साथ यहाँ पर यह बताया गया है कि कैसे जो अपार्थाइड सिस्टम था, जो क्या होता है रैशियल डोमिनेशन थी, कैसे अफेक्ट कर रही थी लोगों को। तो जो डार्क स्किन पॉपुलेशन थी उनकी जो लाइफ थी वो बिल्कुल ही हेल थी, ठीक है। और ऑथर ने यहाँ पर एक्सप्रेस किया कि वो उनका डिजायर है कि वो उन फ्रीडम फाइटर्स को thank you बोलें जिन्होंने आज ये ऑटम डे नहीं देखा। मतलब क्या हुआ इस लाइन का? इस लाइन का मतलब है जो ऑथर हैं वो thank you कहना चाहते हैं। उनकी इच्छा है कि जो फ्रीडम फाइटर्स थे जिन्होंने इतना करे दिखाया जो बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था, ठीक है, उन्होंने अपनी पूरी लाइफ को रिस्क पर डाल दिया एक आइडिया को इम्प्लीमेंट करने के लिए, वो बस उन्हें thank you बोलना चाहते हैं। उन्होंने मेंशन किया कि एक इंसान की दो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ठीक है, पहली होती है फैमिली के लिए और सेकंड होती है सोसाइटी के लिए। तो जो इंसान होता है उसे अल्टीमेटली दोनों ऑब्लिगेशन को फुलफिल करना होता है। लेकिन वो कहते हैं कि अगर कोई इंसान मेरी तरह पैदा हुआ है, ठीक है, जिसका कलर ऐसा है और साउथ अफ्रीका में पैदा हुआ है, तो उसके लिए ये दोनों ऑब्लिगेशंस को पूरा करना पॉसिबल नहीं है। और आगे वो क्या कहते हैं, इंटरेस्टिंग लग रहा है ना, तो इसी के साथ हम पूरे चैप्टर को पढ़ लेते हैं। तो आइए अब हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome to Padhle Tenthies. और कैसे हैं आप सब? मैं आशा कर रही हूँ कि आप अपने घर में बिल्कुल ही ज़्यादा सेफ हैं और सुरक्षित भी। तो आज हम करेंगे Nelson Mandela a long walk to freedom. अब ये जो है चैप्टर Nelson Mandela जी ने खुद लिखा है, अपने एक्सपीरियंस को शेयर किया है और ये जो स्टोरी है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। थोड़ा सा SST में भी हम ये कह सकते हैं सोशल साइंस से भी रिलेटेड है और आपने जनरली पढ़ा ही होगा कि अफ्रीका में पहले अपार्थाइड पॉलिसी हुआ करती थी। मतलब क्या कि इंसानों में डिफ्रेंशिएट किया जाता था as per their skin tone. मतलब गोरे जो होते थे वो राज करते थे कालों पर। अब वो जो गोरे हैं या काले हैं वो दोनों ही अफ्रीकन हैं, तो पूरी जो कंट्री है वो मेस्ड अप हो गई क्योंकि खुद के ही लोग एक दूसरे के खिलाफ हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि जो हम ये बोले Nelson Mandela जी हैं वो पहले ब्लैक प्रेसिडेंट बने हैं, कहाँ के? अफ्रीका के। और 3 सदियों से हम ये कह सकते हैं, सदियों से हम यहाँ पर बोले कि सिर्फ वाइट रूल था। तो कैसे उन्होंने लड़ाई करी, कैसे उन्होंने उसके खिलाफ, किसके, इनजस्टिस के खिलाफ बात करी, कैसे खड़े हुए, कैसे लड़े, वो अपने एक्सपीरियंस को वो इस चैप्टर में शेयर करते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं about the author that is Nelson Mandela ji के बारे में, और फिर उसके बाद हम डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है। Nelson Mandela has become South Africa first black president after more than 3 centuries of white rule. वहां पर अपार्थाइड पॉलिसी होती थी, हम इंडिया में कहते हैं ना अंग्रेजों का रूल था, लेकिन वहां पर तो खुद के ही लोग खुद दूसरे वालों पे अत्याचार कर रहे थे। यहाँ पे चैप्टर में आपको एक वर्ड मिलेगा, इनह्यूमन एक्सेप्टेबल बिहेवियर। जो मानवता, जो मैनकाइंड है वो कभी स्वीकार ही नहीं कर सकती, वैसा जो बिहेवियर था वाइट कलर के जो लोग होते थे, मतलब कि जिनका स्किन टोन थोड़े गोरे गोरे होते हैं ना, वो लोग क्या करते हैं, ब्लैक लोग पर क्या करते हैं, अत्याचार करते हैं। ठीक है। Mister Mandela African National Congress Party won 252 of the 400 seat in the first democratic election of South Africa history. तो हम यहाँ पर देखेंगे कि उनको कैसे सक्सेस मिली थी। 400 सीट्स जो थी वो पूरी टोटल थी ना, तो 252 सीट से वो जीते थे। ठीक है, उनको 252 सीट्स उन्होंने जीती थी और उसके बाद क्या हुआ था, अफ्रीका की पूरी कहानी ही बदल गई। चलिए पढ़ते हैं अबाउट the chapter थोड़ा सा। It is the introduction to the chapter. ठीक है, तो आपको थोड़ा सा ओवरव्यू मिल जाएगा। ठीक है, Mandela and his African National Congress spent a lifetime fighting against apartheid. Mandela had to spend 30 years in the prison. 30 साल मंडेला जी जेल में रहे थे उस आजादी को प्राप्त करने के लिए। Finally, democratic election were held in South Africa in 1994 and Mandela became the first black president of the new nation. अब क्या हुआ, 1994 में पहले डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हुए, वहां पर उन्होंने 252 सीट से क्या करा, जीता इलेक्शन को, और पहले ब्लैक प्रेसिडेंट Nelson Mandela जी बन गए। इन this extract, इस एक्सट्रैक्ट में फ्रॉम his autobiography, autobiography का मतलब क्या होता है, written on own life. Biography का मतलब क्या होता है, किसी और की लाइफ के बारे में लिखना। ऑटोबायोग्राफी मतलब खुद की लाइफ के बारे में लिखना। ठीक है। A long walk to freedom, Mandela speaks about a historic occasion, the inauguration. Can you guess what the occasion might be? अब कौन सा inauguration हो रहा है, कौन सा उद्घाटन हो रहा है, क्या आप गेस कर सकते हो कौन सा ओकेशन है, कौन सा अवसर है?
आज़ादी का अवसर है। चलिए, तो यहाँ पर हमारे Nelson Mandela जी हैं। अब हम पढ़ते हैं। 10th May dawned bright and clear. For the past few days I have been pleasantly by dignitaries and the world leader who were coming to pay their respect before the inauguration. तो यहाँ पर वो बोलते हैं कि 10th मई सुबह सुबह का टाइम था, ठीक है, जो मौसम था वो बहुत चमकता हुआ, क्लियर सनशाइन थी, और कुछ दिनों से मैं यहाँ ये कह सकता हूँ जो ऑफिशियल पोजीशन पर जो लोग होते हैं उनके सराउंडेड था, जो आ रहे थे रिस्पेक्ट देने के लिए इनॉग्रेशन से पहले। अब इनॉग्रेशन क्या था, उद्घाटन क्या था, पहले वो ब्लैक प्रेसिडेंट बने थे, तो उस अवसर पर वो जो Nelson Mandela कहते हैं 10th मई का दिन था, और कुछ दिनों से वो क्या कर रहे थे, बड़े बड़े लीडर्स के साथ क्लोजली एनक्लोज्ड थे, ठीक है, मतलब ये कहें कि आ रहे हैं, कोई कॉन्ग्रेचुलेट करने आ रहा है, तो he was indulge in that activity. The inauguration would be the largest gathering ever of the international leader on South African soil. The ceremonies took place in the lovely sandstone amphitheater formed by the Union Building in Pretoria. तो यहाँ पर हम ये कहेंगे प्रिटोरिया अफ्रीका में है, ठीक है। तो यहाँ पर यही बोल रखा है जो इनॉग्रेशन है वो सबसे महान गैदरिंग होगी। गैदरिंग मतलब इकट्ठा होना, इंटरनेशनल लीडर मतलब बाहर के देशों से आए, अलग अलग देशों से आए महान महान हस्तियां, महान महान पॉलिटिकल लीडर्स आए थे, और वो सबसे महान अवसर था क्या अफ्रीका की धरती पर, ठीक है। The ceremony took place in the lovely sandstone. अब बहुत ही प्यारा सैंडस्टोन एम्फी थिएटर है यूनियन जो एनक्लोज है बाय the union building, कहाँ पर, प्रिटोरिया में, ठीक है, साउथ अफ्रीका की कैपिटल, ठीक है। तो वहां पर अफ्रीका की कैपिटल, ठीक है, तो वहां पर क्या हुआ था, क्या हुआ था, ये एम्पी थिएटर में ये समारोह हुआ था। Okay, for decade this has been the seat of the white supremacy and now it was the site of the rainbow gathering of different colors and nations for the installation of South African first democratic non-racial government. Non-racial government means that government which is not biased upon the color skin. ठीक है, skin of the color या color skinned, skin of the color, tongue twist, चलो ओके। तो फॉर the decade, दशकों से, this had been the seat. अब जो हम ये कहें कि प्रिटोरिया में हम ये बोले एम्पी थिएटर में वहां पर सिर्फ वाइट लोग बैठा करते थे, अब वहां पर डिफरेंट डिफरेंट स्किन कलर्स के लोग दिख रहे हैं, ठीक है। अब ऐसा लग रहा है जैसे रेनबो के अलग अलग कलर्स होते हैं, तो वैसे जो इंसानों के अलग अलग कलर्स होते हैं ना, वो मतलब डिफरेंट डिफरेंट स्किन टोन, हम यहाँ पर ये कहें कि जो लोग थे वो इकट्ठा हुए थे। और पहला नॉन रैशल गवर्नमेंट थी, मतलब वह गवर्नमेंट, वह सरकार जो इंसान के स्किन के कलर से उसे जज नहीं करती है और अपने जो रूल्स है, रेगुलेशन है, वो स्किन टोन पर उनके डिपेंडेंट नहीं होते, ठीक है। तो non racial government means the action taken by the government, मैं इंग्लिश टर्म्स में बोल रही हूँ, सोशल साइंस में अलग टर्म है इसका।
Non racial government is that government which is not biased upon the people on the basis of their skin color. ठीक है, सोशल साइंस में डेफिनेशन अलग है इसकी, I know, but in English terms हम ये लैंग्वेज टर्म में यही समझेंगे। On the lovely autumn day was accompanied by my daughter Zenani. On the podium, Mr. De Klerk was the first sworn in as second deputy president. अब वो कहते हैं बहुत ही प्यारा पतझड़ का दिन था, मेरे साथ स्टेज पर जो अकम्पनी करी, जो मेरे साथ थी वो थी मेरी बेटी जिसका नाम था जिनानी। अब जो स्टेज पर मिस्टर डी क्लर्क ने शपथ ली, क्या शपथ ली कि वो सेकंड डिप्टी प्रेसिडेंट बनेंगे। ठीक है, मतलब कि Mister de Klerk was first sworn, मतलब कि पहले वो इंसान थे जिसने क्या करा, उन्होंने शपथ ली, मतलब कमिटेड किया इन एज, और क्या पोजीशन थी, as a second deputy president, मतलब कि एक second in command. Then Thabo Mbeki was sworn in the as first deputy president. तो वो यहाँ पर कहते हैं कि जब पोडियम में जाना था तो मेरी बेटी ने मेरा साथ दिया, मतलब मेरी बेटी मेरे साथ थी, और पहले शपथ ली किसने, मिस्टर डी क्लर्क ने, कैसे कि वो सेकंड डिप्टी प्रेसिडेंट क्या होंगे, इन कमांड। फिर थाबो मबकी ने ली, और थाबो मबकी कौन थे, पहले डिप्टी प्रेसिडेंट। अब it was the turn of Nelson Mandela, यहाँ पर लिख रखा है। When it was my turn I pledge, मैंने कमिटेड किया, to obey and uphold the constitution, कि मैं ओबे करूंगा, कर्तव्य का पालन करूंगा, जो अपहोल्ड the constitution, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जैसे आपको पता ही है कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन आपको जनरली एनसीईआरटी के लास्ट में पेज में मिल जाता है, है ना। तो वो कहते हैं कि मैं ओबे करूंगा जो भी रूल्स कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे हैं, and to devote my self, और मैं पूरा समर्पित कर दूंगा टू वेलबींग, वेलबींग मतलब अच्छाई के लिए, ऑफ the Republic मतलब गणतंत्र के लिए, एंड it people, और उनके लोगों के लिए। तो उन्होंने कहा कि मैं अपहोल्ड करता हूँ उन वैल्यूज को, ठीक है, मैं ओबे करूंगा, ठीक है, मैं कर्तव्य का पालन करूंगा, मैं पूरे लोकतंत्र का, मतलब मैं पूरे गणतंत्र का, रिपब्लिक का, और साथ ही साथ लोगों की भलाई के लिए काम करूंगा। ठीक है, अब to the assembled guest and the watching world I said, तो वो कहते हैं Nelson Mandela, जो भी लोग वहां पर गैदर हुए थे और जो मुझे देख रहे थे, मैंने क्या कहा, मैंने कहा today all of us do by our presence here confer glory and hope to newborn liberty. मतलब today everyone is present to see the glory, वो चमक, टू ऑनर और आशा जो नई अफ्रीका उत्पन्न हुई है, लिबर्टी स्वतंत्रता, जो उत्पन्न हुई है। तो वो यहाँ पर कहते हैं सब लोगों को देखकर गैदर्ड कि देखो आज मैं ग्रांट करता हूँ, ठीक है, जो ऑनर है और जो होप है, और साथ ही साथ होप क्या कि एक नई फ्रीडम जो है उसने बॉर्न हुआ है, मतलब कि पैदा हुई है, स्वतंत्रता पैदा हुई है। Out of the experience of the extraordinary human disaster that lasted too long must be born a society of which all humanity will be proud. मतलब कि out of the experience, उन्होंने कहा जो experience, जो अनुभव हुआ है, to all of us जो by our presence here, हम अपने presence से यहाँ पर ग्रांट करते हैं और रिस्पेक्ट करते हैं और आशा करते हैं कि अब नई स्वतंत्रता जो है, लिबर्टी जो है वो पैदा होगी। और जो हमारा अनुभव था वो बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी था, मतलब सामान्य तो नहीं था, ठीक है। और ह्यूमन डिजास्टर, ह्यूमन डिजास्टर मतलब इंसान को बर्बाद करने वाला, हम ये कहे हमने अनुभव लिया है, that lasted to long, जो इतना लंबे समय तक चला, ठीक है, must be born a society. अब उसमें से एक ऐसा समाज उत्पन्न हो जहां पर जो पूरा ह्यूमैनिटी है या पूरा मानवता है, जो पूरी मैनकाइंड है, उसे गर्व हो। तो वो कहते हैं कि आज हम सबकी प्रेजेंस से हम क्या करते हैं, ग्रांट करते हैं, ठीक है, ग्लोरी करते हैं, मतलब ऑनर रिस्पेक्ट करते हैं और आशा करते हैं क्या कि एक नई स्वतंत्रता पैदा हुई है। हमारा जो अनुभव है वो सामान्य तो नहीं है, वो तो ह्यूमन डिजास्टर है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर, जो मतलब जो एक सामान्य प्रॉब्लम नहीं है, which was not a common problem, लेकिन जो बहुत लंबे समय तक चला। अब उसमें से एक ऐसा समाज उत्पन्न होना चाहिए जो हम ये कहें मानवता को उस पर गर्व हो। We who were outlaws apartheid, we who were outlaws, outlaws का मतलब यहाँ पर लिख रखा है, because of it policy of apartheid many countries had earlier broken off the diplomatic relation with the South Africa. Apartheid यहाँ पर देखो, आउटलॉज का मतलब क्या है, यहाँ पर आउटलॉज का मतलब ये है, यहाँ पर ये बोल रखा है बेटा कि देखो जब अपार्थीड पॉलिसी थी ना, तो क्या था, जो बाकी के जो कंट्री थे ना, they were disliking Africa. Why? क्योंकि यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि अफ्रीका में अपार्थीड पॉलिसी है तो the people were differentiated between the people were differentiated on the basis of their skin colour, ठीक है। So every other country was not satisfied with this decision, they were disliking the Africa because of certain strange rule. तो इस वजह से उन्होंने जितने भी पॉलिटिकल हम ये कहेंगे रिलेशन थे या डिप्लोमेटिक रिलेशन थे वो सब कट कर दिए थे। मतलब उनको जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन होते वो सारी कंट्रीज के लिए एप्लीकेबल होते थे, बट अफ्रीका को उसमें से डिस्कार्डेड किया जाता था। क्यों? क्योंकि लोगों को नहीं पसंद था जो अफ्रीका में चल रहा था, कि लोग खुद में ही भिड़ रहे हैं, खुद के ही सगे नहीं हैं।
तो we who were outlaws not so long ago had been today given the rare privilege to host to the nation of the world on our own soil. तो Nelson Mandela जी कहते हैं अभी कुछ हाल ही में, मतलब ज़्यादा समय नहीं हुआ है, जहाँ पर हमारे को हर चीज़ से डिस्कार्ड किया जाता था, आज उसी धरती पर इतने महान इंटरनेशनल लीडर्स आए हैं और इतनी अच्छी प्रिविलेज, इतनी ज़्यादा दुर्लभ जो हम ये कहेंगे अपॉर्चुनिटी हमारे को मिली है, विशेष अधिकार मिला है कि हम अपनी धरती पर आज उन्हीं को क्या कर रहे हैं, सिंबलाइज कर रहे हैं। चलिए, We thanked all of our distinguished international guests for having come to take possession with the people of our country of what is, after all, a common victory for justice, for peace, for human dignity. तो वो कहते हैं कि हम जब स्टेज पे खड़े हैं कि we thank you, हम thank you करते हैं, अफ्रीका वाले कहते हैं we thank you for all the distinguished, मतलब स्पेसिफिक इंटरनेशनल गेस्ट जो अलग अलग देशों से आए हैं, जो हमारे साथ आए हैं, वो अधिकार लेने के लिए हमारे साथ, हमारे लोगों के साथ उस इंजॉयमेंट को, उस खुशी को बांटने आए हैं। आफ्टर ऑल वो कहते हैं ये तो एक सामान्य जीत है, किस पर, न्याय पर, ये सामान्य जीत है शांति पर, ये सामान्य जीत है, मतलब ये सबकी जीत है मानव गरिमा पर। We have last achieved our political emancipation, मतलब उन्होंने कहा कि हमने अचीव क्या कर लिया है, political emancipation. The fact of the process of being set free from legal, social और पॉलिटिकल रिस्ट्रिक्शन। तो वो कह रहे हैं पॉलिटिकल इमेंसिपेशन मतलब पॉलिटिकल रिस्ट्रिक्शन। तो वो कह रहे हैं हमने क्या अचीव कर लिया है, we have gain the freedom from the political emancipation और you can say political restriction. ठीक है, we pledge ourselves to liberate all our people from continuing bondage of poverty, deprivation, suffering, gender and other discrimination. तो वो कहते हैं we pledge ourselves कि हम शपथ लेते हैं टू लिबरेट, लिबरेट मतलब कि to free, to release all our people, हर इंसान को फ्रॉम the continuing bondage, जो स्टेट ऑफ बीइंग स्लेव, मतलब कि कंटिन्यूइंग बॉन्डेज मतलब कि तुम हमारे दासी हो, तुम्हारे दास हो, ठीक है, चेले हो। तो वो कह रहे हैं जो चेलापंथी से हमने सबको मुक्त करते हैं, जो दरिद्रता का चेला है, मतलब कि यहाँ पर क्या लिख रखा है, कंटिन्यूइंग बॉन्डेज ऑफ पॉवर्टी, मतलब कि यहाँ पर लिख रखा है जो स्लेव है, जो चेला है, मतलब कि जो दास है दरिद्रता का, क्योंकि अब उसको फ्रीडम ही नहीं है कि वो अपनी जॉब खुद चूज कर सकता है, है ना। तो सबको हम लिबरेट करते हैं, सबको फ्री करते हैं, ठीक है। जो डिस्क्रिमिनेशन है, जो डिफ्रेंशिएशन किया गया है उससे फ्री करते हैं, जो हानि पहुंचाई गई है उससे फ्री करते हैं, जेंडर बेस्ड जो बायसनेस थी उससे हम फ्री करते हैं, हर जो भी भेदभाव किया जाता था हम अपने लोगों को फ्री करते हैं, मुक्त करते हैं। हम क्या करते हैं, प्लेज लेते हैं, अपने आप से शपथ लेते हैं कि हम सारे लोगों को इन सारी चीजों से क्या करेंगे, क्या करेंगे? मुक्त करेंगे। Okay, never, never and never again shall it be that beautiful land will again experience the oppression of one by another. तो वो कहते हैं कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, ये जो सुंदर धरती है अफ्रीका की, वो एक्सपीरियंस करेगी, वो अनुभव करेगी टॉर्चर जो एक इंसान ने दूसरे इंसान को किया है। The sun shall never set on so glorious a human achievement. Let freedom reign. God bless Africa. तो वो यहाँ पर कहते हैं क्या अब कभी भी सूरज उगेगा ना तो वो तब नहीं उगेगा ये प्रतीत करने के लिए आज किसी इंसान की जीत है। लेट जो फ्रीडम है वो रूल करे, वो राज्य करे। गॉड ब्लेस अफ्रीका, भगवान कृपा बरसाए अफ्रीका पर। अ फ्यू मोमेंट लेटर, अब जब वो बोल रहे थे उसके कुछ पल बाद, we all lifted our eyes in awe as a spectacular, मतलब कि यहाँ पर वे फियर भी बोल सकते हो और you can say in astonishment, मतलब कि अचानक से ऐसे देखा उन्होंने, ठीक है, it was not like a fear था। अ फ्यू मोमेंट लेटर, कुछ पल बाद उन्होंने सबने अपनी आंखों को ऊपर देखा आसमान में, अ स्पेक्टेकुलर एरे, मतलब कि great array of South African jets, South Africa के जेट्स थे, हेलीकॉप्टर थे और ट्रूप मतलब आर्मी थी जो कैरी कर रही थी roared in perfect formation over the Union Building. तो यहाँ पर उन्होंने देखा कि ऊपर से जेट जा रहे थे, आर्मी के ट्रूप जा रहे थे, हेलीकॉप्टर जा रहे थे और वो परफेक्ट फॉर्मेशन बिल्डिंग बिल्ड कर रहे थे। किसमें? परफेक्ट फॉर्मेशन बिल्ड कर रहे थे, किस पे? यूनियन बिल्डिंग्स पे, ठीक है। It was not only a display of pinpoint precision and a military force, but a demonstration of the military loyalty to democracy, to the new government that had been freely and fairly elected. तो वो ये नहीं कह रहे थे कि वो डिस्प्ले कर रहे थे, it was a pinpoint discrimination कि accuracy of the military force, मतलब कि मिलिट्री की शक्तियों को वो रिप्रेजेंट नहीं कर रहे थे, लेकिन वो डेमोन्स्ट्रेट कर रहे थे, वो ये डिस्प्ले कर रहे थे मिलिट्री की क्या लॉयलिटी है डेमोक्रेसी को लेकर, ठीक है। मतलब कि जो फ्रीडम के प्रति जो नई इलेक्शन, जो डेमोक्रेटिक कंट्री बन रही है, तो वो ये कह रहे हैं कि डेमोक्रेसी के जहां पर हर इंसान का हक है जीने का, हर इंसान का हक है जीने का, अपनी जिंदगी को बढ़िया बनाने का, तो वो उस लॉयलिटी के प्रति क्या दिखा रहे थे कि we are loyal to you. Doesn't mean कि अब जैसे सिस्टम चेंज हो गया तो मिलिट्री भी चेंज हो जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं है। We are loyal towards the democracy and to the new government, नई सरकार को जो बिल्कुल ही फ्रीली इलेक्ट की गई है, जो फ्रीली चुनी गई है। Only moment before the highest general of the South African Defense Force and police, their chest bedecked with ribbon and medal from days gone by, saluted me and pledged their loyalty.
तो ओनली मोमेंट्स बिफोर, और कुछ ही पल पहले, ठीक है, the highest general, जो महान महान जनरल्स थे मिलिट्री के, ठीक है, साउथ अफ्रीका के रक्षा के फोर्स के या पुलिस के, उन्होंने क्या कर रखा था, उन्होंने चेस्ट पर, हम ये कहते हैं ना सजाए होते हैं स्टार्स एंड ऑल, ठीक है, विद रिबन एंड मेडल, किससे, रिबन से, मेडल से उन्होंने सजाए गए थे। डेज गॉन बाय, अब वो दिन बीत गए। सल्यूटेड मी, आज उन्होंने मुझे क्या किया, सल्यूट करा और प्लेज करें क्या, अपनी वफादारी के का संकल्प लिया कि we are loyal towards you. तो वो यहाँ पर कहते हैं कि कुछ दिन पहले अगर वो मुझे मिलते तो नो डाउट वो मुझे जेल में बंद कर देते, लेकिन आज वो मुझे वफादारी का संकल्प ले रहे हैं। I was not unmindful, मतलब कि I was not पागल, पागल नहीं, मतलब कि I was not that person जो भूल जाए, ठीक है। तो of the fact that not so many years before they would have saluted but arrested me. तो वही चीज़ जो मैंने कहा कि जो Nelson Mandela जी कहते हैं कि कुछ पहले ही बहुत बड़े जर्नल रिबन सजाए हुए हैं, मेडल पहने हुए हैं, उन्होंने मेरे को सल्यूट किया और उन्होंने संकल्प लिया कि we are loyal towards the democracy, हम वफादार रहेंगे तुम्हें। तो वो कहते हैं अभी ज़्यादा साल नहीं बीते, कुछ साल पहले अगर यही जनरल मुझे सल्यूट नहीं करते बल्कि मुझे अरेस्ट कर लेते और प्रिजन में डाल देते। फाइनली अ चेवरन, चेवरन का मतलब क्या है, वी आकार। Impala jets left a smoke trail of the black, red, green, blue and a gold and a new South African flag. तो यहाँ पर एक वी शेप का उन्होंने बनाया और वी का आकार बनाया जेट्स ने, और उन्होंने क्या करा, उन्होंने धुएं निकाले अलग अलग कलर के, कौन से, रेड, ग्रीन, ब्लू, गोल्ड, जो नया साउथ अफ्रीका का फ्लैग था तो उसके कलर्स उन्होंने धुएं के से निकाले और रिप्रेजेंट किया that we are loyal towards the new government. Okay. The day was symbolized for me by playing of our two national anthem and the vision of the white singing Nkosi Sikelel I Africa and a black singing Jai Stem, the old anthem of the republic. तो यहाँ पर देखिए जैसे कि कंट्री भी डिवाइडेड थी बिटवीन टू पीपल, ठीक है, between two people, that between two people मतलब एक ब्लैक और एक वाइट, तो ये रिप्रेजेंट करे हैं ग्रुप ऑफ कम्युनिटी को। तो यहाँ पर ये कहा गया है कि दोनों के ही अलग अलग नेशनल एंथम थे, ठीक है। वाइट्स क्या गाते थे, नकोसेई सिकलल आई अफ्रीका, और ब्लैक गाते थे अपनी अफ्रीकन लैंग्वेज में जाइस्टेम, ठीक है। तो जब हम यहाँ पर कहें कि जब वहाँ पर नई सरकार आई और जब नेशनल एंथम गाया गया तो वाइट वालों का भी नेशनल एंथम गाया गया और ब्लैक वालों का भी, जो ब्लैक कलर के पीपल थे उनका भी नेशनल एंथम गाया गया, मतलब दोनों नेशनल एंथम गाए गए थे। Although that day neither group know the lyrics of the anthem that once despised, they would soon know the words by heart. अब वो कहते हैं कि दोनों ग्रुप के जो लोग थे उन्हें नहीं आता था लिरिक्स का, नहीं पता था कि क्या क्या लिरिक्स है, लेकिन वो कहते हैं कि एक दिन वो जान जाएंगे कि जिसे वो एक दूसरे को तुच्छ समझते थे ना कि अरे ये ऐसा है ये वैसा है, they will soon, अब वो क्या दिल से क्या एंथम को याद करेंगे।
On the day of the inauguration, जो इनॉग्रेशन का दिन था, I was overwhelmed. Overwhelmed मतलब to cause somebody to feel such a strong emotion that she does not know how to react with a sense of history. अब यहाँ पर क्या है, तो वो कहते हैं इनॉग्रेशन के दिन मैं बहुत ही ज़्यादा, जैसे मेरा दिल भर आया हो, अब मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं क्या बोलूँ, मैं कैसे रिएक्ट करूँ, मैं क्या बोलना चाहता हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा था, मेरा दिल जैसे भर गया था। और with a sense of history, और जो पास्ट में हमारे साथ हुआ है उन सबको याद करके भी कैसे कैसे किसी को हार्म पहुंचा है आज इस दिन को देखने के लिए, तो he was saying कि मेरा दिल भर गया था, I was like अब क्या बोलूँ। In the first decade of the 20th century, a few years after the bitter Anglo-Boer War and before my own birth, white-skinned people of South Africa patched up their differences and erected a system of racial domination against the dark-skinned people of their own land. तो वो कहते हैं मेरे जन्म से पहले ही जब बिटर एंग्लो वॉर हुआ था वहाँ पर, ठीक है, तो मेरे बर्थ से पहले ही जो वाइट स्किन पीपल थे उन्होंने क्या करा, ग्रुप बनाया और पैच अप मतलब कि वो जुड़े एक दूसरे के साथ, पैचअप नहीं होता वही पैच अप, ठीक है, वो जुड़े, उन्होंने अपनी अपनी प्रॉब्लम बताई और उन्होंने एक नया ही सिस्टम निकाल दिया और उन्होंने एक नया क्या बना दिया, सिस्टम बना दिया, that was racial domination against dark skin people. मतलब कि क्या हुआ था, एंग्लो बोर वॉर हुआ था वहां पर, तो दोनों ग्रुप जो थे व्हाइट पीपल और ब्लैक पीपल, उनकी सोच अलग अलग मैच करती होगी। तो व्हाइट लोग जो थे उन्होंने अपनी अपनी प्रॉब्लम्स बताई एक दूसरे को और एकजुट हो गए, और उन्होंने ऐसा सोचा कि एक ऐसा वो स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी के होंगे, ठीक है, तो उन्होंने ये सोचा क्या कि अब वो क्या करेंगे, सिस्टम बनाएंगे that will be oppose to the racial domination against the dark skin people. मतलब कि अब उन्होंने एक ऐसा सिस्टम बिल्ड किया जिसकी वजह से क्या था, जो ब्लैक कलर के लोग थे उन पर अत्याचार होना शुरू हो गया था, ठीक है। The structure they created formed the basis of the one of the harshest, most inhuman society the world has ever known. तो उन्होंने कहा कि ऐसा स्ट्रक्चर बनाया, ठीक है, they've created form the basis of the one of the harshest, मतलब कि सबसे मुश्किल, सबसे हार्ड, कठोर, कठिन, ये नहीं था कि कठोर है बनाना, मतलब कि आप ये कहो कोल्ड हार्ट होकर, ठीक है, मोस्ट इनह्यूमन, मतलब कि which was not acceptable by the human society, ऐसे ही समाज उन्होंने उत्पन्न कर दी। तो यहाँ पर ये बोल रखा है कि जो उन्होंने स्ट्रक्चर बनाया व्हाइट स्किन पीपल ने, that was not acceptable, मानवता वो कभी स्वीकार नहीं करेगा इतना कोल्ड दिल से, मतलब कि इतने कठोर दिल से कि जिसमें इंसानियत नाम की चीज नहीं रह गई थी, और कभी ही दुनिया ने ऐसा समाज देखा हो। Now, in the last decade of the 20th century and my own eighth decade as a man, that system has overturned forever and replaced by one that recognized the rights and the freedom of the people regardless of the color and the skill. अब वो कह रहे हैं जैसे कि लास्ट डिकेड है 20th century का और 8th decade है मेरा एज अ मैन, मतलब वो 80s की उम्र में है, ठीक है। That system had overturned, मतलब आज जब मैं 80s की उम्र में हूँ, अब ये जो सिस्टम है वो हमेशा के लिए परिवर्तन हो गया है और वो बदला गया है बाय the one recognise, जो एक्सेप्टेड है, ठीक है, the rights and the freedom of all people, जो राइट्स हैं, जो कर्तव्य हैं, ठीक है, जो स्वतंत्रता है, ऑल पीपल रिगार्डलेस, बिना care of the colour skin. अब वो कह रहे हैं 20वीं सदी का आखिरी दशक और मेरा 8वां दशक, तो मैं ये कह सकता हूँ कि आज जो सिस्टम है वो पूरा परिवर्तन हो गया है। आज जो है लिबर्टी मिली है, फ्रीडम मिली है, राइट मिली है हर लोगों को, ठीक है, बिना उसके स्किन कलर को जज करते हुए, ठीक है। The day had come about through unimaginable sacrifices of thousands of my people, people whose suffering and courage can never be counted or repaid. अब वो यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि that day had come about through, मतलब कि वह दिन भी आ गया, the unimaginable, जो कभी इमेजिन भी नहीं कर सकते थे, ऐसा सिस्टम था कि इतने सालों से वो लड़ रहे थे, तो उम्मीद जैसे खो ही चुके होंगे, जो सेक्रीफाइसेस, ठीक है, हम ये बोल सकते हैं वो जो उम्मीद खो ही चुके होंगे, आज वो जो हम ये कह रहे हैं, आज जो मुकाम उन्होंने हासिल किया है, that was like उनके लिए बहुत बड़ी चीज थी। तो उसी पर उन्होंने ये लाइन बोली है, that day had come, कि अब वह दिन आ गया है, about through the unimaginable sacrifices, अब जो सेक्रीफाइस, जो त्याग करे हैं वो आप कभी सोच भी नहीं सकते। Of thousand of my people, Nelson Mandela ji कहते हैं हजारों लोगों ने ऐसा त्याग करा है जो आप कभी सोच भी नहीं सकते हो, ठीक है। Who suffering and courage can never be counted और रीपेड, जिनका जो सफरिंग है, जिनकी जो पीड़ा है, जो साहस है, वो कभी आप गिन नहीं सकते और कभी आप उनको पे नहीं कर सकते। तो आज जो अनइमेजिनेबल डे आया है, जो लड़ रहे थे, कहीं लोग टूट गए थे लेकिन फिर भी लड़ रहे थे, आज उनके अनइमेजिनेबल जो आप सोच नहीं सकते, उन्होंने वो त्याग करे हैं, वो साहस प्राप्त किया कि आज हमें ये दिन देखना पड़ा और हमें आज़ादी मिली, ठीक है। I felt the day as I have so many other days, that was I simply the sum of all those African patriots who had gone before me. तो वो कहते हैं कि मानो आज मैं ऐसे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ कि आज वो दिन आया है जहाँ पर उनके सारे सेक्रीफाइसेस ने फल दिया है और मैं उन सबका एक समअप हूँ, जो देशभक्त का समअप हूँ, ठीक है, जो आज मेरे आगे आज़ादी आ रही है, लेकिन मैं खाली नहीं, मेरे पीछे बहुत उनका त्याग है जो मेरे साथ जुड़े हैं और आज मैं खाली रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। That long and a noble line ended and now began with me. I was pained that I was not able to thank them and that they were not able to see what their sacrifice had wrought. तो यहाँ पर वो कहते हैं that long and noble line, जो रिस्पेक्टेड वंस, ठीक है, जो बहुत ही रिस्पेक्टेड लोग थे मेरे लिए, ठीक है, मतलब जिन्होंने इतनी लड़ाई करी, अपना जीवन संघर्ष करते करते वो मर गए। अब now begin with me, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि काश वो भी इसे देखते, ठीक है। That long and noble line ended and now begin again with me, अब वो समाप्त हो गई, अब वो फिर मेरे द्वारा शुरू हो गई, ठीक है। I was pained, कि मैं बहुत ज़्यादा दर्द में था, कि that I was not able, कि मैं उन लोगों को शुक्रिया नहीं कर पाया, ठीक है, और वो लोग जो है वो देख नहीं पाए कि आज उनके सेक्रीफाइसेस ने, त्याग ने आज अफ्रीका को क्या मुकाम, हम ये कह सकते हैं मुकाम हासिल कराया है। तो यहाँ पर यही चीज़ बोली गई है, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि अब वो जो लाइन है रिस्पेक्टिव वन वो मेरे से फिर शुरू हो गई, लेकिन मुझे बहुत पीड़ा है कि जिन लोगों ने इतना लड़ाई करी, ठीक है, आज़ादी को प्राप्त करने के लिए, आज वो लोग है ही नहीं। The policy of apartheid created a deep and lasting wound in my country and my people. All of us will spend many years, if not generation, ठीक है, recovering back from the profound hurt. अब यहाँ पर मीनिंग्स लिख रखे हैं, आपको स्लाइड्स में आप मीनिंग्स ले लेना। The policy, जो पॉलिसी है अपार्थाइड की, उन्होंने बहुत ही ज़्यादा क्रिएटेड अ डीप, मतलब बहुत ज़्यादा गहरी, लास्टिंग और काफ़ी दूर, लास्टिंग मतलब जो काफ़ी समय तक वो जो इंजरी है, वो जो दुख है वो रहेगा। चाहे अपार्थाइड पॉलिसी अबॉलिश्ड हो गई है, लेकिन जो उसका इफेक्ट है, that will, जो उसका इम्पैक्ट है वो बहुत सालों तक अभी भी लोगों में रहेगा, ठीक है। And my people, all of us will spend many years if not generation, बहुत साल हमें लग जाएंगे, चलो ये नहीं कहो कि सारी पीढ़ी, लेकिन हाँ काफ़ी साल लग जाएंगे हमारे को रिकवर करने में, अपने आप को ठीक करने में, ठीक है। From that profound hurt, from that profound hurt मतलब from that deep heart, hurt, ठीक है, हार्ट बोल दिया था। But the decade of oppression and brutality had another unintended effect, and that was it produced the Oliver Tambos, the Walter Sisulu, the Chief Luthulis, the Yusuf Dados, and the Bram Fischers and the Robert Sobukwes of our time, men of such extraordinary courage, unusual ability to control fear in a situation that may be wisdom and generosity that their like may never be known again. अब वो कहते हैं हाँ, वो जो दिन थे, जो दशक थे ऑपरेशन के, ऑपरेशन के मतलब दबाव के, जहाँ पर वाइट का जो लोगों का जो हम ये कहें बिहेवियर होता था वो अनएक्सेप्टेबल होता था, और जो ब्रुटैलिटी, जो मतलब क्रुएलिटी, जो क्रूरता एक दूसरे पर होती थी, अनइंटेंडेड मतलब कि अनइंटेंडेड मतलब not planned, जो नहीं प्लान्ड होती थी या मेंट, जिसका जो प्रभाव है, and that was it produce. अब उनकी वजह से फ्रीडम फाइटर उत्पन्न हुए, जैसे ओलिवर हो गए, वॉल्टर हो गए, चीफ हो गए, यूसुफ हो गए, ब्रह्म हो गए, रॉबर्ट हो गए हमारे समय के। अब वो कहते हैं कि जो भेदभाव हुआ था, जो ब्रुटैलिटी, जो क्रूरता हुई थी, इनकी वजह से ये लोग जो थे, जो ये जन्मे थे, जन्मे मतलब कि सोसाइटी से उभरे थे उस चीज़ को, अन्याय को खिलाफ लड़ने के लिए, ठीक है। Man of such extraordinary courage, जो इंसान थे उनका जो करेज था, मतलब कि जो साहस था, वो असामान्य साहस था, क्योंकि यार इतनी स्ट्रॉन्ग लोगों के आगे लड़ना, that was not acceptable from the white people. अब उनकी ईगो हर्ट हो रही थी कि ब्लैक पीपल खड़े हो गए हैं, लेकिन इतना साहस कि अपने आप को कहना कि नहीं वो अच्छे हैं, that was a different thing, ठीक है। विजडम मतलब क्या होगा, the ability to make sensible decision, बुद्धिमत्ता जिसे हम कहते हैं, और जेनरोसिटी, उदारता, that there may be never known again, मतलब कि जो उदारता उनके अंदर थी, जो बुद्धिमत्ता उनके अंदर थी, और जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी साहस वाले लोग थे ये लोग। जिस कब पैदा हुए? ये तब पैदा हुए जब वो सोसाइटी से तब बॉर्न हुए जब उन पे न्याय हो रहा था। और वो कह रहे हैं ऐसे लोग कभी भी आपको मिलेंगे ही नहीं, ठीक है। और यहाँ पर लिख रखा है and may never be known again, और अब शायद ऐसे लोग कभी आप जानो भी ना, ठीक है। तो ये उनकी शक्लें हैं, <laughs> ओलिवर, वॉल्टर, चीफ, ठीक है, यूसुफ, ब्रह्म और रॉबर्ट। तो ये लोग हैं जिन्होंने अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस किया, ठीक है, अपार्थाइड पॉलिसी को अबॉलिश करने के लिए, ठीक है, ये समाज से उत्पन्न हुए और जो इनका साहस है, और ये लोग कभी आप जानो वापस इन्हें, that possible नहीं। मतलब कभी यहाँ पर ये क्या लिख रखा है, generosity like theirs and may never be known again. जो उनके अंदर उदारता है, जो उनके अंदर साहस है, ठीक है, जो बहुत ही असामान्य है, ऐसा साहस आपको कभी ही किसी में देखने को मिले, इसका मतलब ये है, ठीक है। Perhaps it requires such depth of oppression और to create such height of character. तो उन्होंने कहा शायद बहुत ही गहराई ऑपरेशन की चाहिए ऐसे चरित्र को बनाने के लिए। कई बार कहता है आपको कि नेगेटिव मोटिवेशन वर्क्स, कहते हैं या नहीं कहते हैं, है ना। तो कई बार क्या होता है ना कि हम अपने कंफर्ट जोन में बहुत होते हैं। अगर हम अपने कंफर्ट जोन में होते हैं तो कोई हमें मोटिवेट भी कर रहा होता है ना, अरे यार तू कर लेगा, तो हम इतने कंफर्ट जोन में हमें ज़्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं, हम कहते हैं हाँ हाँ कर लेंगे। लेकिन वहीं पर हम ये कहें कि जो हमारा माइंडसेट है वो ख़राब हो जाता है, ठीक है। अब कई बार क्या होता है, समबडी is very lazy, अगर कोई बहुत ही ज़्यादा लेजी है, ठीक है, तो उसे कहोगे यार पढ़ ले, यार पढ़ ले, यार पढ़ ले, वो नहीं पढ़ेगा। क्यों? क्योंकि वो आलसी है। लेकिन हाँ, उसी लेजी इंसान को अगर आप कहोगे ना, पढ़ता लिखता है नहीं, सारा दिन वेला बैठा रहता, कुछ करता धरता है नहीं, तब उसके अंदर ये जागृत होगा कि भाई देखो ऐसे कैसे जज कर सकता है मुझे, मैं खड़ा होऊंगा, ठीक है, मैं खड़ा होऊंगा और मैं प्रूव करूंगा कि मैं ऐसा नहीं हूं। लेकिन हाँ, अगर कोई लेजी है जो कंफर्ट जोन में, उसे कहो कि पढ़ ले, प्यार से बोलोगे, वो नहीं सुनेगा। तो समटाइम नेगेटिव मोटिवेशन वर्क्स। अब यहाँ पर भी यही चीज बोली गई है चैप्टर में, क्या कि इतना ऑपरेशन, इतना अनएक्सेप्टेड बिहेवियर ही एक इंसान में चेंज लाएगा अपने आप को इंप्रूव करने के लिए, अपने आप को रिबिल्ड करने में, कि भाई ऐसे कौन मेरे साथ मिसबिहेव कर सकता है, हाँ ऐसी कितनी किसी की औकात है कि कोई मेरे साथ ऐसे मिसबिहेव करेगा, तो मैं अपने कैरेक्टर का ऐसा बिल्ड करूंगा कि सब मुझे सलाम करेंगे। अब तो कभी कभी लाइफ में अगर आपको ऐसा लगता है कि सामने वाला आपको नीचा दिखा रहा है, तो उसे एक नेगेटिव मोटिवेशन की तरह रखिए कि ठीक है, ठीक है, तुम्हें हम प्रूव कर देते हैं, उनको प्रूव करने के चक्कर में, ठीक है, हम तुम्हें प्रूव कर देते हैं हम कितने अच्छे हैं। अब अपने आप को प्रूव करना है ना, और उनको प्रूव अपने आप हो जाएगा, ठीक है। उनको और गलत बोलने की जरूरत नहीं है। उनको प्रूव कैसे करोगे? अपने आप को प्रूव करके, अपने आप को प्रूव करोगे, अपने आप सामने वाले को प्रूव हो जाएगा। लेकिन हाँ, अगर उल्टा बोलोगे तो वो यही तो चाहता है कि जो नेगेटिविटी उसके अंदर भरी है वो आपके माइंडसेट में आ जाए, है ना। तो don't do such things, okay, just prove yourself. अपने आप को पहले अपने आप से प्रूव करवाइए, तो सामने वाले को अपने आप प्रूव हो जाता है। You don't have to use bitter words to identify you, ठीक है। चलिए आप देखते हैं। Perhaps it requires such depth of operation and create such heights of character. My country is rich in minerals and gems. तो वो कहते हैं कि जो मेरा देश है वो बहुत रिच है, किसमें? मिनरल्स में और जेम्स में, मतलब कि खजिन और रत्नों में, ठीक है। That lie beneath its soil, जो सॉइल में रतन है, स्टोन्स है, मेरा जो अफ्रीका कंट्री है वो बहुत रिच होगा। लेकिन I have always know that greatest wealth, लेकिन मुझे ये पता है जो धन संपत्ति हम ये कहें अफ्रीका की है वो है उनके लोग, ठीक है, जो बहुत फाइनर हैं, जो मतलब बहुत साफ दिल के हैं, ट्रूअर हैं, जो मतलब सच बोलते हैं, और वो प्योरेस्ट डायमंड है और वो सच्चे हीरे हैं। तो वो कहते हैं रत्ने तो हमारी मिट्टी में हैं, लेकिन वो हमारी धन संपत्ति नहीं है। धन संपत्ति क्या है? लोग, ठीक है। It is from these comrades in the struggle that I learn the meaning of courage. अब वो कहते हैं ये जो कंपेनियन है इन the struggle, जो संघर्ष में थे, मुझे सच्चा मीनिंग साहस का समझ में आया है, ठीक है। Time and again I have seen men and women risk and give their life for an idea. Time and again मतलब कि समय समय पर मैंने देखा है कि जो औरतें हैं, जो मर्द हैं, उन्होंने रिस्क उठाने के लिए एक रिस्क, इतने बड़े बड़े रिस्क उठाए बस एक विचार को इम्प्लीमेंट करने के लिए कि शायद ये काम कर जाए। तो उन्होंने क्या करा, एक बहुत बड़ा रिस्क ले लिया, चाहे उनकी जीवन तबाह हो जाता। I have seen men stand up to attack and torture without breaking, showing a strength and resilience. ठीक है, that defies the imagination. I learned that courage was not the absence of fear, but the triumph over it. The brave man is not who does not feel afraid, but he who conquers that fear. अब यहाँ पर वो लिख रखा है, वो कहते हैं कि मैंने देखा है लोगों को, ठीक है, जो अन्याय के खिलाफ खड़े होते हैं, जो टॉर्चर के खिलाफ खड़े होते हैं बिना टूटे, मतलब बिना विदाउट ब्रेकिंग, मतलब बिना अपना साहस खोए, अपनी शक्तियों को रिप्रेजेंट करते हैं, अपनी कैपेसिटी को दिखाते हैं, ठीक है, लचीलापन को दिखाते हैं और विरोध करते हैं, ठीक है, उस इमेजिनेशन को, that defies the imagination, जो इमेजिनेशन है, ठीक है, जो काल्पनिक हम ये कहें कि देश का भविष्य क्या, उसे वो तोड़ते हैं, विद्रोह करते हैं, भाई ऐसा नहीं चलेगा। तो यहाँ पर वो कह रहे हैं क्या, वो कह रहे हैं मैंने देखा है उन इंसानों को जो बहुत ही अन्याय को सहन करते हैं लेकिन डोलते नहीं हैं, अपनी शक्ति से वो खड़े रहते हैं, ठीक है, और वो शोधते नहीं हैं, दिखाते नहीं हैं, लेकिन वो ये दिखाते हैं कि हम क्या है, स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है, और जो तुम सोच रहे हो ना क्या भविष्य होने वाला है, हम पूरा नहीं होने देंगे। तो उन्होंने कहा कि मैंने सीखा जो साहस है उसका मतलब ये नहीं है कि जहाँ डर नहीं है, बल्कि डर से जीत प्राप्त करना वही साहस है। ये नहीं कि साहस क्या है, करेज क्या है, करेज मीन कि जो है हमें तो डर ही लगता, we are that super personality, नहीं, हमें डर लगता है लेकिन हम डर के आगे जीत कहते हैं ना, तो डर के आगे जीत वाला फंडा यहाँ पर यूज किया गया है। No one is born hating another person because of the color of the skin or the background or his religion. People must learn to hate, and if they can learn to hate, ठीक है, they can be taught to love, for love comes more naturally to human heart than its opposite. तो वो कहते हैं कि कोई यहाँ पर पैदा नहीं हुआ है सामने वाले को नफरत करने के लिए, कोई करता है कि स्किन कलर से नफरत करना? नहीं, या तुम्हारा धर्म अलग है, तुम पैदा ही इसलिए हुए हो कि तुम सामने वाले को नफरत करोगे, नहीं। अगर लोगों को नफरत सिखाई जा सकती है तो नफरत सिखाई जाती है और लोग नफरत सीख भी लेते हैं, तो उन्हें प्यार भी सिखाया जा सकता है, और जो प्यार है वो अंदरूनी आ जाता है, नेचुरली आ जाता है इंसान के दिल से, और वो then it opposite, opposite मतलब विपरीत, जो आप हेट कह रहे हो उससे विपरीत है। तो वो यहाँ कहते हैं कि अगर लोगों को नफरत सिखाई जा सकती है और लोग नफरत सीख सकते हैं, तो लोगों को प्यार भी सिखाया जा सकता है, और प्यार तो दिल से आता है, ठीक है, नफरत तो हमें सिखानी पड़ती है लेकिन प्यार तो दिल से आ जाता है। एक बार अगर आप प्यार बोलो कि प्यार करो तो अंदरूनी अपने आप आ जाएगा। Even in the grimmest time in the prison, when my comrades and I were pushed to our limits, I would see the glimmer of humanity in one of the guard, perhaps just for the second, but it was enough to reassure me and keep me going. Man goodness is a flame that can be hidden but never extinguished. तो वो कह रहे हैं even in the hardest time, बुरे से बुरे समय में जो प्रिजन में था मैं, when my comrade, जहाँ पर मेरे जो कॉमरेड्स थे, and I were push to our limits, मतलब हमें को पुश किया गया था, ठीक है, टू our limits, हमारी हदों तक, ठीक है, मतलब ऐसा अत्याचार हुआ कि अब हमारी हद पार हो जाएगी, अब we will not tolerate, perhaps शायद फॉर अ सेकेंड, शायद कुछ पल के लिए, बट it was enough, लेकिन काफ़ी था, टू रीअश्योर मी, पक्का करने के लिए मेरे को, एंड कीप मी गोइंग, और जाना मतलब कि मुझे आगे बढ़ना है, ठीक है। Man goodness is a flame, man की जो अच्छाई है वो एक आग की लपट है, ठीक है, मतलब कि लिपटे हैं, ठीक है, that can be hidden, जिसे छुपाई जा सकती है लेकिन बुझाई नहीं जा सकती। तो वो क्या है, जैसे आप दिया देखते हो, दिए की जो आग है, ठीक है, वो क्या है, उसे आप बुझा सकते हो? मैम हवा चल जाए तो बुझ जाए, लेकिन इंसान की आग को जला सकते हो नहीं, ठीक है। उसे आप बंद कर सकते हो प्रिजन में, लेकिन आप इंसान जो साहसी है, क्या उसके साहस को गिरा दोगे प्रिजन में डाल के? जो उसका दृढ़ निश्चय, जब स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन होता है ना बेटा, कि एग्जाम जब आ रहे होते हैं तो हम कैंडल में भी पढ़ लेते हैं, तो वो भी उन्हीं का एग्जाम है, ठीक है। In the life every man has twin obligation, obligation to his family, to his parent, to wife and children, and has an obligation to the people, his community, his country. In a civil and human, मतलब कि सभ्य और इंसानियत वाला समाज में, every man is able to fulfil those obligation according to his own inclination and ability. तो यहाँ पर कह रहे हैं कि इन लाइफ, एक लाइफ में हर एक मैन की दो ऑब्लिगेशन होती हैं, ऑब्लिगेशन रेफर टू ड्यूटीज, ठीक है। तो वो कह रहे हैं लाइफ में हर इंसान की दो ऑब्लिगेशन होती हैं, ठीक है। एक तो ऑब्लिगेशन होती है ट्विन ऑब्लिगेशन, दो ऑब्लिगेशन। पहली होती है फैमिली, ठीक है, फैमिली में मतलब पेरेंट्स की, वाइफ की, बच्चों की, ठीक है। और दूसरी ऑब्लिगेशन होती है पीपल की, मतलब लोगों की, मतलब जिसमें आ जाते हैं कम्युनिटी या पूरी कंट्री आ जाती है। अगर हम बोले सिविल मतलब सभ्य और ह्यूमन सोसाइटी में, इंसान के समाज में ईच मैन, हर एक जो इंसान होता है, able to fulfil those obligation, वो ये ऑब्लिगेशन को फुलफिल करता है according to his own inclination ability, उसके खुद के झुकाव और क्षमता के अनुसार। मतलब वो यहाँ पर कहते हैं जहाँ पर आपका ज़्यादा झुकाव होता है आप पहले वो रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल करते हो, right. But in the country like South Africa, लेकिन country like South Africa, it was impossible for a man of my birth and colour to fulfil both those obligation. मतलब वो कहते हैं कि जो इंसान होता है, मैन होता है, उसे दोनों ऑब्लिगेशन फुलफिल करनी पड़ती है। चलो पहले ये कर दी, दूसरी बाद में करती। लेकिन अगर कोई इंसान जो है मेरे कलर में, मतलब ब्लैक कलर में पैदा हुआ है, ठीक है, और साथ ही साथ क्या ब्लैक कलर में पैदा हुआ है, ठीक है, और अफ्रीका कंट्री में पैदा हुआ है, उसके लिए ये जो ऑब्लिगेशन है, ये जो ड्यूटी है, वो पूरी करना दोनों असंभव है। आगे पढ़िए। In South Africa man of colour who attempted to live as a human being was punished and isolated. तो आप कंडीशन देखिए कि साउथ अफ्रीका में अगर जो मैन है, ठीक है, जिसका कलर मेरे जैसा है, मतलब कि Nelson Mandela जी कहते हैं ब्लैक कलर है, और जो वो कोशिश करता है कि वो एक इंसान की तरह जीवन जिए, तो उसे सज़ा मिलती है और उसे अपने फैमिली से जुदा किया जाता है। ओके, पढ़ो, पेन उठा लो, उठा लिया, चलो। In South Africa, a man who tried to fulfill his duty to his people was inevitably ripped from his family and his home and was forced to live a life apart, a twilight existence of secrecy and revelation. ठीक है, तो यहाँ पर लिख रखा है कि जो अगर साउथ अफ्रीका में अगर इंसान कोशिश करता है क्या कि वो लोगों की ड्यूटीज़ को फुलफिल करे, ठीक है, समाज की ड्यूटीज़ को फुलफिल करे, तो उन्हें उनकी फैमिली से दूर किया जाता है, ठीक है। और मतलब ऐसे मान लो कि उनकी जो लाइफ होती है वो धुंधली हो जाती है, सेमी डार्कनेस में आ जाती है, क्योंकि जो उनका प्रेजेंस होता है वो सीक्रेसी में होता है, मतलब बिना किसी को बताए हुए। और रेबलेशन मतलब एक्शन और the process of resisting authority, convention और कंट्रोल। अगर आप यहाँ पर ये बोल रखा है, अगर आप समाज के लिए करते हो तो unfortunately you have to be separated from the family, because क्यों? क्योंकि वहाँ पर सीक्रेसी, ठीक है, सीक्रेसी बिना किसी को बताए, ठीक है, और यहाँ पर कहें और वो force to live apart, semi darkness, मतलब जो उनकी ज़िंदगी है एक तरह की धुंधली हो जाती है, मतलब <laughs> अपनी फैमिली से दूर। I didn't in the beginning choose to place my people above my family, but in attempting to serve my people, I found that I was prevented from fulfilling my obligation as a son, as a brother and a father and a husband. तो वो कहते हैं I didn't choose, मतलब कि मैंने शुरुआत में ये नहीं चूज़ किया था कि मैं अपने लोगों की सेवा करूँगा, ठीक है, या अपार्थाइड सिस्टम के लिए लड़ूंगा, लेकिन जब मैंने कोशिश करी कि मैं लोगों को हेल्प करूं तो अनफॉर्चुनेटली मैंने ये देखा कि मुझे रोका गया कि मैं अपनी ऑब्लिगेशन को पूरा करूं, एक बेटे का कर्तव्य का, एक भाई का, एक हस्बैंड का या एक पिता का कर्तव्य से मेरे को रोका गया। क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं कर सकते हो आप। I was not born with the hunger to be free, I was born free, free in every way that I could know. तो वो कहते हैं कि मैं उस भूख से पैदा नहीं हुआ था कि मुझे आज़ादी चाहिए, मैं हर प्रकार से आज़ाद ही पैदा हुआ था। I could know, जितना मुझे पता था। Free to run in the field near my mother hut, मैं जो पास में जो मेरी माँ के हट के पास जो खेत होते थे मैं आराम से जा सकता था, कोई रोक टोक नहीं थी, तो मैं फ्री था। मैं फ्रीली स्विम कर सकता था उस नदी से जो मेरे गांव के पास से जाती थी। Clear stream that ran through my village, free to roast meal under the stars. तो यहाँ पर क्या बोल रखा है, तो वो कह रहे हैं कि मैं बहुत ही ज़्यादा आज़ाद था, ठीक है, कैसे कि जो नदी जा रही थी मैं उसमें तैर सकता था, ठीक है, मैं स्विम कर सकता था, मैं अपनी माँ की छत हट के पास क्या कर सकता था, घूम सकता था, मैं जो मकई को रोस्ट कर कर खा सकता था तारों की छाँव में। तो everything was clear. And ride the broad back of slow moving bulls, और मैं बुल के पीछे, जैसे कि हम कहते हैं ना, जो बुल्स के पीछे बैठ कर मैं घोड़सवारी जैसे होती है, ठीक है, तो बुल के पीछे वैसे ही जैसे घोड़े के पीछे होता है, जैसे हॉर्स के पीछे बैठकर आप करते हो, तो वो बुल के पीछे कह रहे हैं, ठीक है, तो वो बुल के पीछे बैठकर क्या सवारी कर सकते थे। As long as I obeyed my father and abided by customs of my tribe, I was not troubled by the laws of man or a god. तो उन्होंने कहा जब तक मैंने पालन किया रीति रिवाजों का, ठीक है, जो मेरे ग्रुप के लोग थे, मतलब कि मेरे ट्राइब के लोग थे, ठीक है, और मैंने मतलब ये कहा कि हर जो मेरे पिता ने कहा मैंने सारे कर्तव्यों का पालन किया, तो मैं कभी भी ट्रबल्ड नहीं हुआ, कभी भी मेरे को अंदर एंजाइटी नहीं हुई, मैं डिस्ट्रेस नहीं हुआ, जो लॉज इंसान ने बनाए थे या भगवान ने।
It was only when I began to learn that my boyhood freedom was an illusion, when I discovered as a young man that my freedom has already been taken from me, that I began to hunger for it. अब जब वो कहते हैं it was only, तभी मेरे को पता चला जब learn that my boyhood freedom was an illusion. जो मैं ये सोच रहा था कि जो बॉयहुड मतलब लड़कापन या चाइल्डहुड जो आज़ादी थी वो एक स्वप्न की तरह था, एक फॉल्स बिलीफ था। मैंने डिस्कवर किया कि जो मेरी आज़ादी थी वो पहले ही मेरे से छीनी गई थी, तब मेरे अंदर भूख जागी कि मुझे अब आज़ादी चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, at first as a student, पहले as a student I wanted freedom only for myself. इस शुरुआत में मुझे सिर्फ फ्रीडम चाहिए थी मेरे लिए, the transitory freedom, मतलब कि जो परमानेंट फ्रीडम नहीं थी। कैसे कि भाई मैं घर से बाहर निकल सकूँ रात को, नाइट आउट कर सकूँ जैसे सब बच्चों का होता है, रीड what I please, मैं वो पढ़ सकूँ जो मेरा मर्जी है और मैं वो चूज़ कर सकूँ जो मुझे करना है, and go where I choose, और मैं वहाँ जा सकूँ जो मैंने चुना है। ठीक है, तो पहले तो वो कहते हैं एट फर्स्ट जो स्टूडेंट, एज अ स्टूडेंट मेरे अंदर ये आज़ादी थी, that was not permanent. लेकिन बाद में जब मैं यंग मैन हुआ इन जोहान्सबर्ग, आई यर्न्ड, मतलब कि मेरे अंदर एक इंटेंस फीलिंग आई, एक बेसिक मतलब कि और honourable respected freedom of achieving my potential, of earning my keep, marrying and having a family, the freedom not to be obstructed in a lawful life. तो कहते हैं शुरुआत में तो मुझे ये पहले पता चला जब मैं वो लड़का बना, ठीक है, बच्चे से लड़का बना, तो मेरी ये freedom it was limited to me only, कि भाई मैं वो कर सकूँ जो मेरा मन करता है, मैं वहाँ जा सकूँ, मैं वो पढ़ सकूँ, मैं नाइट आउट कर सकूँ जो मेरा मन करता है। लेकिन जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ तो मेरी जो फ्रीडम थी जोहान्सबर्ग में वो और ज़्यादा इंटेंस हो गई। कैसे कि मैं उससे शादी करना चाहता हूँ जो जिससे मेरे को शादी करनी है, वो भी अलाउड नहीं है। मैं वो जॉब कर सकता हूँ जहाँ पर मेरा पोटेंशियल है, मतलब मैं 100% दे सकता हूँ, वो भी अलाउड नहीं है। जो मैं वो जॉब, मैं वैसी लाइफ जीना चाहता हूँ जो लॉफुल से ऑब्स्ट्रक्ट नहीं है, मतलब स्टॉप्ड नहीं है। तो अब उनके अंदर एक इंटेंस फीलिंग जागी। But then I slowly saw that not only was I not free, but my brother and sister were not free. लेकिन धीरे धीरे उन्हें ये पता चला खाली मेरे पे रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि मैं शादी यहाँ नहीं कर सकता, मैं ये जॉब नहीं कर सकता, ठीक है, लेकिन हर इंसान पर जो मेरी एज का है, ठीक है, और जो मेरा भाई है, बहन है, वो भी फ्री नहीं है, सब आज़ाद नहीं है। I saw that it was not just my freedom that was curtailed, but the freedom of everyone who looked like me. तो वो कहते हैं कि मेरे को ये समझ में आया कि खाली जो मेरी फ्रीडम है वो ही रिड्यूस नहीं करी गई है, लेकिन जो फ्रीडम है एवरीवन, उनकी जो फ्रीडम है सबसे छीनी गई है, जैसे मेरी छीनी गई है। That is when I join, that is when, वो कहते हैं तब मैंने National African Congress Party join करी, and that is when the hunger for my own freedom become the greater hunger for the freedom of my people. तो वो कहते हैं कि जब मैंने महसूस किया कि खाली मेरी आज़ादी नहीं छीनी गई बल्कि सबकी आज़ादी छीनी गई है, तो तब मैंने National African National Congress Party को ज्वाइन किया और मेरे अंदर भूख जागी, ना केवल मेरी आज़ादी की बल्कि मेरे लोगों की।
It was the desire for the freedom of my people to live their life with dignity and self-respect that animated my life, that transformed a frightened young man into a bold one, drove a law-abiding attorney to become a criminal, that turned a family-loving husband into a man without home, that forced a loving man to live like a monk. अब वो कहते हैं कि it was the desire, कि ये डिजायर था आज़ादी का, मेरे लोगों का। क्या डिजायर था कि मेरे जो लोग हैं वो क्वालिटी ऑफ लाइफ जिए, डिग्निटी के साथ जिए, मतलब कि फॉर्मल तरीके से रहे, रिस्पेक्टफुल तरीके से रहें, सेल्फ रिस्पेक्ट, आत्म सम्मान के साथ रहें, जो क्रिएटेड my life, जिसने मेरी ज़िंदगी को बना दिया था कि भाई मेरे अंदर ये डिज़ायर कर दिया, मेरे लोग बहुत ही इज्जत से जाएंगे, जिसकी वजह से मुझे ट्रांसफॉर्मेशन मिला। कैसे मैं चेंज हो गया। एक बहुत ही जो डरा हुआ यंग मैन होता था, आज वो स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी का हो गया। जो हमेशा लॉ का पालन करता था, आज वो लॉलेस हो गया। ठीक है, जो इंसान फैमिली लविंग हस्बैंड होता था, आज उसका कोई घर ही नहीं है। ठीक है, और जो अब यहां पर ये बोल रहे हैं that force a loving man, जो बहुत ही प्यार करता था इंसान, आज वो साधु की तरह जी रहा है, जिसे किसी की परवाह नहीं है, बस एक ही है कि मेरा देश, मेरे जो लोग हैं, मेरे जो ट्राइब के लोग हैं, वो आज़ादी से जिएंगे, वो क्वालिटी ऑफ लाइफ जिएंगे। तो वो यहाँ पर कह रहे हैं कि ये जो डिजायर मेरे अंदर है ना, उसने मुझे ट्रांसफॉर्म कर दिया। तो वही डिजायर अगर हमारे अंदर आ जाए तो डिजायर क्या कि मुझे मेरी जिंदगी चेंज करनी है, मुझे मेरी फैमिली की जिंदगी चेंज करनी है। तो मैं सच कह रही हूँ, अगर आपके अंदर ये आ गया ना कि मुझे मेरी फैमिली के सिचुएशन को चेंज करना है, मुझे मेरे फैमिली में मेरे माँ बाप को एक अच्छी ज़िंदगी देनी है, तो बेटा जी आप यूट्यूब पर ना फालतू की मूवीज नहीं देखोगे। एक एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए ओके है, लेकिन अगर आपके अंदर एक वो भूख आ गई ना कि मुझे मेरी ज़िंदगी चेंज करनी है, साथ साथ मेरे ख़ानदान की ज़िंदगी चेंज करनी है, यही मोटिवेशन एक अंदर मोटिवेशन होता है और आपको किसी और की ज़रूरत नहीं होती। आप कोई मोटिवेशनल वीडियो नहीं देखोगे, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि why you are living for. जब आपको अपना पता है कि आपको अगर आपका गोल, आपकी मंजिल बहुत क्लियर होती है ना, तो दुनिया दिखती नहीं है, दुनिया गई भाड़ में। I have to go towards my goal, और वही हमारी इनर मोटिवेशन होती है। अगर मैं आपको मोटिवेशन दे दूँ ना, 5 मिनट के लिए आप काम करोगे, मैं भी काम करूंगी, आप अपने घर, रुबैना तलवार अपने घर, ठीक है। लेकिन अगर अंदर से मोटिवेशन है, अंदर से आग है, तो कौन ही बुझा सकता है, ठीक है। तो यही वो डिजायर था उनका कि मुझे मेरे लोगों को एक रिस्पेक्टफुल जिंदगी देनी है। तो देखो उनमें कितना बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आ गया।
I am no more virtuous or self-sacrificing than the next man, but I found that I couldn't even enjoy the poor and limited freedom I was allowed when I knew my people were not free. तो वो यहाँ पर यही चीज़ हमारी लाइफ में भी एप्लीकेबल है बेटा जी। यहाँ पर लिख रखा है कि मैं ज़्यादा धार्मिक नहीं हूँ या मैं ज़्यादा त्याग नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, then the next man, जो ये सामने वाला अगर त्याग कर रहा है तो मैं भी त्याग की मूर्ति हूँ, मैं उससे डबल त्याग कर रहा हूँ। नहीं है, एवरीवन अपनी फैमिली के लिए करता है। लेकिन मैंने ये देखा कि मैं थोड़ी सी भी जो मुझे फ्रीडम, स्वतंत्रता थी, मैं उसे का मज़ा नहीं ले पा रहा था जब मुझे पता था कि मेरे जो लोग हैं वो फ्री नहीं हैं। ठीक है, जो थोड़ी सी हैप्पीनेस के मोमेंट आते थे मैं एंजॉय नहीं कर पाता था, because मुझे पता है कि सामने वाले को वो फ्रीडम नहीं मिली है। ठीक है, फ्रीडम is indivisible. जो फ्रीडम है, जो स्वतंत्रता है, उसे आप अलग नहीं कर सकते हो। The chains on any one of my people were the chains on all of them. अगर एक इंसान पर बेड़ी पड़ी है, ठीक है, दरिद्रता की या बेड़ी पड़ी अत्याचार की, तो वो हर इंसान पर पड़ी है उस ट्राइब की। The chain on all of my people were the chains on me. और हर जो चेन हर मेरे व्यक्ति के पास है, ठीक है, जो बेड़ी में ग्रस्त है, वो मेरे पर भी है। Nelson Mandela जी कहते हैं, I knew that the oppressor must be liberated just as surely the oppressed. A man who takes away another man's freedom is a prisoner of hatred. He is locked behind the bars of prejudice and narrow-mindedness. तो यहाँ पर बोलते हैं मुझे पता है कि जो अत्याचारी है वो जो अत्याचारी है वो फ्री है, just as surely as oppressed the victim. तो यहाँ पर इन शॉर्ट इन टोटल वो कहते हैं कि मुझे पता है कि जो ऑपरेसर है, जो अत्याचारी है, ठीक है, मस्ट बी लिबरेटेड, जो अत्याचारी है must be liberated just as surely as oppressed. वो कहते हैं जो अत्याचारी है, जो अत्याचार कर रहा है, उसे भी पक्का उतनी ही आज़ादी चाहिए जिस पर अत्याचार या जो विक्टिम है उस पर अत्याचार हो रहा है। कैसे? जो इंसान सामने वाले की स्वतंत्रता ले लेता है ना, वो खुद भी तो नफरत की बेड़ियों में कैद हो जाता है। ठीक है, he is locked behind the bars of prejudice, मतलब कि पक्षपात की सलाखों में, एंड the narrow mindedness, और विचार संकीर्णता में। तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है जितना अत्याचारी जो अत्याचार कर रहा है वो फ्री है, ठीक है, उसे भी उतना ही फ्रीडम चाहिए जितना जिस पर अत्याचार हो रहा है उसे फ्रीडम चाहिए। क्यों? अगर कोई किसी की फ्रीडम को छीन रहा है, अगर कोई किसी की फ्रीडम को मतलब स्वतंत्रता को छीन रहा है, तो वो भी तो नफरत की बेड़ियों में घिर गया। वो भी तो यही सोचता रहेगा कि यार अब क्या करूं जो इसे सक्सेस ना मिले, अरे अब क्या करूं, अरे अब क्या करूं, वो खुश ना रहे तो आप भी खुश नहीं हो। ठीक है, तो दोनों को ही फ्रीडम चाहिए। एक का नैरो माइंड है उसको बस ब्रॉड माइंड करना है, मतलब दोनों को ही उतनी ही फ्रीडम चाहिए।
ठीक है, तो आगे देख लेते हैं। I am not truly free if I am taking away someone else freedom. मैं सच में आज़ाद नहीं हूँ अगर मैं सामने वाले की आज़ादी ले लूँ। Just as surely as I am not free when my freedom is taken from me. वैसे ही जैसे अगर आपने मेरी फ्रीडम ले ली तो मैं फ्री नहीं हूँ, तो वैसे ही उतना मैं फ्री नहीं हूँ जब मैंने आपकी फ्रीडम ले ली, क्योंकि मैं सारा दिन आप ही से ऑब्सेस्ड रहूंगा। The oppressor and oppressor alike are robbed of their humanity. तो यहाँ पर बोल रहे हैं जो ऑप्रेस्ड है और जो ऑप्रेसर है, मतलब जो अत्याचारी है और जो अत्याचार जिस पर किया है, मतलब कि विक्टिम है, अलाइक है, वो एक जैसे हैं, और उन्होंने क्या करा है, फोर्सफुली लूटा है एक दूसरे की मानवता को। और इसी के साथ हमारा जो चैप्टर है वो फिनिश हो जाता है। ठीक है, तो एक दो क्वेश्चन आंसर्स मैं लेकर आई हूँ, वो भी कर लेते हैं। NCERT question answer discussion. ठीक है, why did such a large number of international leader attend the inauguration, what did it signify the triumph of? तो यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर लिखोगे, at the inauguration ceremony. Question देख लिया, इतने सारे इंटरनेशनल गेस्ट क्यों आए थे इनॉग्रेशन में और ये क्या सिग्निफाई कर रहा है, the Triumph of मतलब सक्सेस ऑफ। ठीक है, at the inauguration ceremony there were a large number of international leader, काफी इंटरनेशनल लीडर थे जो सेलिब्रेट करने आए थे अपार्थाइड सिस्टम के एंड को, और वो डिस्प्ले कर रहे थे सपोर्ट साउथ अफ्रीका को। ये सिग्निफाई करता है सक्सेस जस्टिस के over, partially courage over fear और right over wrong. Question number 2, what does Mandela mean when he says that he simply the sum of all those African patriots? जब उन्होंने कहा वो सम अप कर हैं सारे अफ्रीकन पैट्रॉइट्स के जो उनसे पहले गए, इसका क्या मतलब था? तो Mandela wanted to thank, Mandela ji thank you करना चाहते थे सारे लोगों को who had fought for justice, जो जिन्होंने जस्टिस के खिलाफ, हमें जस्टिस के लिए लड़े हैं, जस्टिस के खिलाफ नहीं, न्याय के लिए लड़े हैं। He collected his courage, उन्होंने अपने करेज को इकट्ठा किया फ्रॉम these brave heroes, ये ब्रेव हीरो से, and it is because of that, और इसकी वजह से he fought fearlessly, और इस वजह से वो बिना डरे लड़े, और फॉर what is right, जो सही था। Thus he referred to himself as simply the sum of all those African patriot that had gone before him. ठीक है, third question, would you agree the depth of oppression create the height of character? क्या आपको लगता है कि जो गहराई होती है अत्याचार की वो एक महान कैरेक्टर को बनाता है? तो आप मंडेला जी को देखकर इलस्ट्रेट करो और अपना भी ओपिनियन आप इस आर्ग्यूमेंट में डाल सकते हैं। तो मैंने कहा कि I agree with the statement, मैं ये स्टेटमेंट से एग्री करता हूँ। जो डेप्थ ऑफ ऑपरेशन है, जो डेप्थ है, जो गहराई है ऑपरेशन की, वो क्रिएट करता है हाइट्स ऑफ कैरेक्टर की। Nelson Mandela ने इलस्ट्रेट किया एग्जाम्पल को देकर हीरोज के साउथ अफ्रीका को, जैसे ओलिवर हो गया, वॉल्टर हो गए, और बाकी जो जिन्होंने इंस्पायर किया कि सेक्रीफाइस अपनी जिंदगियों को कर कर, ठीक है, in the long freedom struggle.
Clear हो गया? तो हमने भी यहाँ पर देखा कि इंडिया के पास भी बहुत ही ज़्यादा एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि चाइल्डहुड में, ठीक है, ड्यूरिंग the freedom struggle जब उन्हें भी फ्रीडम चाहिए थी, जैसे कि हमने कहा जिन्होंने बहुत महान महान कैरेक्टर बनाए, ठीक है, जिन्होंने oppression of British rule created, ठीक है, and the oppression of British rule जब बना था, ठीक है, एंड एनकरेज पीपल, और लोगों को एनकरेज किया था, जैसे कि महात्मा गांधी हो गए, सरदार भगत सिंह हो गए, मैनी मोर। जब ब्रिटिश रूल हुआ था तो इंडिया में भी हमने देखा था महान महान आत्माएं, ऐसे हम आत्माएं मतलब पर्सनालिटीज जो थी वो उत्पन्न हुई थी समाज से, और उन्होंने भी क्या किया था, लड़ा था। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं political leaders India is having today then Nelson Mandela seems right, तो हम ये कह सकते हैं। Fourth question, how did Mandela understanding the freedom of change with age and experience? तो विद एज एंड एक्सपीरियंस हम ये कह सकते हैं मंडेला अंडरस्टूड, उन्होंने अंडरस्टैंड किया रियल मीनिंग ऑफ फ्रीडम को। As a young boy he thought, उन्होंने सोचा that he was born free, कि वो आज़ाद पैदा हुए हैं, और उन्होंने यकीन किया that as long as he obeyed his father, जब तक उन्होंने अपने पिता को ओबे किया और अबाइडेड बाय the custom, और कस्टम्स को जो ट्राइब के हैं, ठीक है, अबाइड किया, he was free in every possible manner, वो हर तरीके से आज़ाद थे। एज he grew older, जैसे जैसे वो बड़े हुए उन्होंने रियलाइज़ किया that is the freedom who had already taken, कि जो उनकी फ्रीडम है वो ऑलरेडी ली गई है। That slowly understood, ठीक है, धीरे धीरे समझ में आया that it was not just a freedom of being reduced, ठीक है, ये human being was being reduced, but the freedom of all the black people, the freedom from fear and prejudice. तो उन्होंने देखा खाली उनकी ही जो फ्रीडम है वो रिड्यूस नहीं करी गई, बल्कि जो फ्रीडम है बाकी के जो ब्लैक पीपल हैं, जो उनके भाई बहन, उनकी भी फ्रीडम ली गई है। Fifth question, how did Mandela hunger for freedom change his life? Mandela ji की जो हंगर ऑफ फॉर फ्रीडम थी उनकी ज़िंदगी कैसे बदली? मंडेला जी ने रियलाइज किया his hunger for freedom has change his life. जो हंगर थी उनकी, उन्होंने जो भूख थी आज़ादी की, उसने चेंज कर दी उनकी ज़िंदगी को। It change him from a family man person, उन्होंने चेंज कैसे हो गए वो एक फैमिली मैन पर्सन से टू अ मैन, एक व्यक्ति without a home and frightened young man into a bold man. He build his entire life, उन्होंने पूरी ज़िंदगी around fighting for the basic right of the community. He was selfless and virtuous than ever. तो हम ये कह सकते हैं वह पहले से ज़्यादा निस्वार्थ और सदाचारी थे। ठीक है, तो ये रहे हमारा क्विज। अब ये जो क्विज होगा this will be the homework. मैं दो क्विज लेकर आई हूँ, ठीक है, तो होमवर्क है लेकिन आपको कमेंट सेक्शन में देना है। I know कि क्वेश्चन आंसर जो है मैंने थोड़े फास्ट फॉरवर्ड मोड में पढ़ाया है, लेकिन ये जो क्वेश्चन आंसर है एक बार आप रीड कर लीजिएगा और अपने वर्ड्स में ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। ये सैम्पल आंसर्स हैं, that is why मैं बस ये बता रही हूँ इसमें कि कीवर्ड्स आप क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, but it depend upon you to write the answer. अपने आप आंसर लिखिए, राइटिंग आपकी इंप्रूव होगी और साथ ही साथ एक सैम्पल आंसर दे दिया, एक वन शॉट रिवाइज करा दिया है ये, ठीक है, तो आप फटाफट से अपने आंसर कर सकते हैं। तो होमवर्क होगा ये, दो क्विज लाई हूँ मैं। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, when was the inauguration day?
मैं आंसर नहीं बताऊंगी, फटाफट से क्वेश्चन देख लीजिए और एक पेज रख लीजिए, फिर कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा। Question 2, it was a celebration of South Africa first government, first dash government. कौन सी गवर्नमेंट? आंसर तो बता दो, नहीं बताऊंगी, कमेंट सेक्शन खुला है आपके लिए। Question 3, how many deputy president were elected? बता दूं आंसर? होमवर्क कौन चेक करेगा फिर, मैं ही तो करूंगी ना, है ना। Quiz number 2, question number 1, which party did Mandela join? Question number 2, a man who takes another man freedom is dash. Question number 3, who according to Mandela is not free? And this is the last question, ठीक है, आज की वीडियो का, और आपको कमेंट सेक्शन में उनके आंसर्स मुझे बताने हैं। तो होप आपको वन शॉट Nelson Mandela पर सब समझ में आ गया हो, ठीक है, और ये क्वेश्चंस को करिएगा, ठीक है, और कमेंट सेक्शन में आंसर लिख दीजिएगा। Hope you enjoyed the video. Thank you so much everyone. Padhle Tenthies के साथ जुड़े रहिए और ऐसी ही वीडियोस आपके लिए जल्द आती रहेंगी अब, ठीक है। चलिए, बाय बाय, टेक केयर।